अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं SHAHEEN HASAN आपकी दोस्त आपके लिए लेकर आई हूँ आज फिर एक और स्पेशल वीडियो। जी हाँ दोस्तों, हर वीडियो स्पेशल है क्योंकि अभी हमारे पास सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो आ रही है हमारे लीडर्स के थ्रू और मिस्टर ऐश के थ्रू आ रही है। तो ऑब्वियसली हर हर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, हर वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों वीडियो में आखिर तक मेरे साथ बने रहिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, कल आप लोगों ने अगर रेड सर का लाइव देखा होगा तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि अब क्या होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बहुत एक्साइटिंग मोमेंट है हम सभी के लिए, because of के जो मैं देख रही थी उनके लाइव में, तो जो आपने देखा होगा ग्रुप में भी वो मैसेज सर्कुलेट हुआ है कि कल था फ्राइडे, उनका कहना है और फ्राइडे वीकेंड स्टार्ट हो चुका है। तो जब वीकेंड आता है, मेरा हमेशा मानना है कि वीकेंड में हमारे बहुत सारे प्लान होते हैं, बहुत सारे काम होते हैं, वो सब कुछ हम अपना करते हैं। लेकिन साथ ही साथ दोस्तों हमें हमेशा अपडेट रहना पड़ता है अपनी कंपनी onpassive के लिए कि एग्जैक्टली हमारी onpassive कंपनी में क्या चल रहा है। तो होप्स हो कि सभी का जो है यहाँ से लाइफ बिल्कुल चेंज होने वाला है और सभी अपनी लाइफ में एंजॉय करने वाले हैं। Then बात करें अगर तो आपको अपडेट देने के लिए जो है वो डेली लाइफ करते हैं रेड सर। अगर हम लोग देखते हैं तो आपने देखा कि मंडे इस फंडे से लेकर के और उनका पूरा वीकेंड फ्राइडे तक उनका डेली लाइव होता है। Then उन्होंने बताया, बहुत ही स्पेशल मैसेज हम लोगों के पास आया कि बताया उन्होंने कि जैसे कि आपने देखा होगा कि onpassive 360 में वेडनेसडे में इस बार आए थे मिस्टर ऐश, इस बार क्या लगातार वो हमारे सामने आ रहे हैं और आ करके हमें कुछ ना कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट दे रहे हैं जिनसे कि हमें पता चलता रहे कि राइट now company में क्या चल रहा है। क्योंकि बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे हैं, मैडम ये माइग्रेशन प्रोसेस कब तक चलेगा। तो दोस्तों अभी आपको मिस्टर ऐश ने बता दिया है कि कितने सारे चैलेंजेस आए, कितनी सारी प्रॉब्लम्स आती रहीं, लेकिन वो उन सबसे बाहर निकले। तो उन्होंने कहा कि I hope सभी ने हमारे CEO को सुनने के लिए पूरा टाइम दिया होगा और बहुत ही ज़्यादा उनकी बातों को ध्यान से सुना होगा और उनको समझा भी होगा। जैसे मैंने उस दिन बात की थी, जो भी हम सुन रहे हैं, सुन तो हम रहे हैं, क्या हम उन चीज़ों को समझ रहे हैं, क्या हम उन्हें एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्या हम उन चीज़ों के ऊपर भरोसा कर रहे हैं। तो बिल्कुल दोस्तों वही बात है कि मिस्टर ऐश ने भी जो बातें हमसे कही तो हमने उन्हें सुना तो सही, क्या हमने उनकी बातों को समझा? और नहीं समझे तो आप एक बार जा कर के रेड सर के चैनल पर उनका op360 का जो रिकॉर्डिंग है वो वहाँ पर है, तो आप जा कर के सुन सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि यहाँ पर हम बात करने वाले हैं मिस्टर ash mufareh ने क्या मैसेज दिया हमारे लीडर्स को, जो कि यहाँ पर हमें रेड सर ने बताया। तो सिंपल सी बात है, आप सभी जानते हैं कि हमारे मिस्टर ऐश जो कि इतने सारे चैलेंजेस हमारी कंपनी में उनके सामने आए, लेकिन वो जो है बिल्कुल उन्होंने गिव अप नहीं किया, वो लगातार आगे बढ़ते रहे। चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, जो कि अभी तक भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं। और कंटिन्यू देखिए, जब आप कुछ करते हैं तो मैंने हमेशा बोला है कि चैलेंजेस आते रहते हैं। इससे पता चलता है कि आप जो हैं कुछ ना कुछ हरकत में हैं, मतलब कुछ ना कुछ आप कर रहे हैं तभी गलतियां हो रही हैं और चैलेंजेस भी आ रहे हैं, गलतियां भी हो रही हैं। तो लेकिन हम उनसे क्या करते हैं दोस्तों, हम उनसे डे बाय डे सीखते हैं। बताया हमें रेड सर ने कि कुछ इंटरनल चेंजेस आ रहे थे कंपनी के अंदर, या फिर इन, कुछ प्रॉब्लम्स भी रहीं जो कि आप लोगों ने भी देखा लगातार, कभी पेमेंट प्रोसेसर का इशू हो गया, कभी hyderabad का इशू हो गया, कभी कुछ और हो गया, तो इस तरह के चैलेंजेस आते रहे, लेकिन वो सभी हमारे जो है पीछे ही रहेंगे, कभी भी हमसे चैलेंजेस आगे नहीं निकलेंगे, प्रॉब्लम्स हमसे आगे नहीं जाएंगी अगर हमने अपने आप को स्ट्रांग बना लिया है। और डेफिनेटली जब हम काम करते हैं, जैसे मैंने बोला, तो जब हम गलतियों से सीखते हैं तो हम स्ट्रांग बनते हैं। तो इन्हीं तरह से हम दोस्तों, हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और स्ट्रांग हो रहे हैं। तो लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे बहुत ही जल्दी ही जो है मुझे पता चला है और कुछ अन्य लीडर्स को भी पता चला है। क्या पता चला है? जी हाँ दोस्तों, रेड सर ने हमें बताया कि हमारे CEO mister ash mufareh की ओर से सभी लीडर्स को जो कि इंटरनली एक मैसेज उन्होंने दिया है। क्या कहा है उन्होंने, क्या है वो मैसेज? उन्होंने कहा things are coming very very shortly, यानी कि जल्दी ही चीज़ें सामने आने वाली हैं। ये है मैसेज हमारे मिस्टर ash mufareh जो कि हमारे CEO हैं। इतना अच्छा मैसेज है, समझो तो बहुत कुछ है और ना समझो तो कुछ नहीं। सुन तो सबने लिया, आप समझ इस बात को कितने लोग रहे हैं वो मैटर करता है। इसीलिए दोस्तों अपनी आंखें उन्होंने कहा खुली रखें। जैसे आपको याद होगा कि जब मिस्टर ऐश कहते हैं keep your eyes in ecosystem, लेकिन अभी हमारे पास इकोसिस्टम नहीं है, लेकिन कुछ ऐसा होने वाला है जो कि हमें बहुत ही जल्दी अपडेट मिल जाएगा। और जब हमने कहा है कि मिस्टर ऐश के ऊपर ट्रस्ट करना है, स्टैंड विद मिस्टर ऐश, तो उनकी बातों को भी मानना है दोस्तों, उनके ऊपर भरोसा भी रखना है। जब वो कह रहे हैं things are coming very very shortly, तो आपको याद होगा पिछले कुछ वेबिनार में मिस्टर ऐश ने कहा था कि अभी छः महीने नहीं लगने हैं, अभी चार महीने भी नहीं लगने हैं, यानी कि बहुत ही कम समय है जो कि चीज़ें आपके सामने आने वाली हैं। इसीलिए दोस्तों अपनी आंखों को खुला रखिए, उन्होंने ये बात बार-बार कही है, और ग्रुप्स में बने रहिए। ये रेड सर का कहना है कि जितने भी आपके ग्रुप्स हैं आप उनमें बने रहिए, क्योंकि जाहिर है आपको वहीं से अपडेट मिलते रहेंगे। और कौन अपडेट करेगा? आके हमारे लीडर्स हमें अपडेट करेंगे, या फिर मिस्टर ऐश ने कहा है ना कि नेक्स्ट वीक यानी कि कमिंग वीक में जो है मिस्टर ऐश आएंगे और कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन वो हमारे साथ शेयर करेंगे, कुछ ऐसे सीक्रेट वो हमारे साथ दोस्तों शेयर करने वाले हैं जो कि हमें बहुत ज़्यादा खुश कर देंगे या बहुत ज़्यादा एक्साइटेड कर देंगे कि मतलब इतने दिन से जिन चीज़ों का हमें इंतज़ार था शायद वो चीज़ें हमारे सामने आने वाली हैं। I hope कि कुछ तो ऐसा होगा जो मिस्टर ऐश हमें बताना चाहते हैं। कौन सा ऐसा सीक्रेट है जो वो हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं? बिल्कुल जैसा कि दो, दोस्तों आपको याद होगा मिस्टर ऐश ने कहा get ready for next stage, next level के लिए, नेक्स्ट स्टेज के लिए onpassive की आप तैयार हो जाइए। नेक्स्ट फेज क्या होने वाला है बस उस सबको जानने के लिए आपको बनाए रखने थोड़े से अपने पेशेंस, क्योंकि अब तक आपने जो इंतज़ार किया है, जो आपने पेशेंस बनाए रखा है वो वाकई काबिल तारीफ़ है। लेकिन अभी आप जो हैं अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचने ही वाले हैं, तो वहाँ तक आपका जो पेशेंस का बाण है दोस्तों वो टूटना नहीं चाहिए, क्योंकि आप एक बहुत खूबसूरत जर्नी में हैं और वो जर्नी का डेस्टिनेशन जो है आपकी सक्सेस है। तो अपनी सक्सेस के करीब जाने के लिए तो हमें थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखना है, अपने विज़न को क्लियर रखना है कि आखिर हमें जाना कहाँ है। तो बहुत ही कम समय रह गया है दोस्तों हमें वहाँ पहुँचने के लिए। तो मिस्टर ऐश ने बार बार कहा था लास्ट वेबिनार में, आप बिल्कुल रेडी हो जाइए, क्योंकि विनर्स नेवर क्विट, विनर्स कभी हार नहीं मानते, कभी गिव अप नहीं करते, बस उन्हें तो जीतना है, it means जीतना है। और यहाँ पर मिस्टर ऐश का है ना in it to win it, यानी कि डन डील है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप एक बार इन हो गए तो यहाँ पर आप सबकी सक्सेस हंड्रेड परसेंट है। तो दोस्तों रेड सर का कहना ये भी है कि अब हम दूर नहीं हैं अपनी मंजिल के, यानी कि बहुत ही करीब हैं। onpassive अब दूर नहीं है आपके सामने आने के लिए। इसीलिए मिस्टर ऐश ने ये भी कहा था कि onpassive is stay, onpassive यहाँ रहने के लिए आई है और मैं कहती हूँ onpassive is stay here forever, हमेशा हमेशा onpassive रहेगी, जो कि मिस्टर ऐश ने भी कहा। तो बिल्कुल दोस्तों हमें उसके लिए पेशेंस बनाए रखने हैं। कुछ बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है, बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, जिसका हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं दोस्तों। तो मैं यही चाहूँगी कि आप सब भी मेरे साथ इंतज़ार कीजिए, क्योंकि इंतज़ार के बाद जो चीज़ें आपके सामने आती हैं ना, जो फल आपके सामने आता है वो बहुत ही ज़बरदस्त होता है। उसके बारे में आप जब सोचते हैं शुक्र है हमने इतना इंतज़ार कर लिया, अगर हम नहीं कर पाते या हमारे पेशेंस टूट जाते तो हमारा क्या होता, तब हमें ये सारी खुशियाँ कैसे मिलती। लेकिन अभी आपको पता है दोस्तों, जो आपके सपने हैं, जो आपकी खुशियाँ हैं, जो आपके ड्रीम्स हैं, वो सब कुछ onpassive से ही पूरे होने वाले हैं। क्योंकि अभी बहुत सारे प्लेटफॉर्म मार्केट में हैं, बहुत सारे मेरे सामने भी आते हैं, दिन भर हज़ारों founders मुझे मैसेज करते हैं, मैडम ये प्लान है, मैडम ये प्लान है। तो दोस्तों उन प्लान्स में नहीं जाना है, क्योंकि कहीं से कुछ मिलने वाला नहीं है। ओनली इन्वेस्टमेंट होता रहता है और आपके हाथों में कुछ नहीं आता, क्योंकि हम ऑलरेडी करके देख चुके हैं। लेकिन अभी जब मुझे लोग भेजते हैं तो मैं उनको सीधा यही बोलती हूँ, I am not interested. तो because of क्या है कि मुझे पता है कि onpassive से मुझे वो सब चीज़ें मिल सकती हैं। onpassive ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसका मैं पिछले चार साल से इंतज़ार कर रही हूँ। मैं भी चाहूँ तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म कर सकती हूँ, बहुत सारे लोग भेजते भी हैं, बहुत सारे लोग मेरी आईडीज़ भी लगा देते हैं, लेकिन दोस्तों कोई मैटर नहीं करता। बशर्त यह है आपका विज़न क्लियर होना चाहिए, आपको कहाँ काम करना है, आपका विज़न क्या है onpassive को लेके, आपको कौन सी अपनी सक्सेस अचीव करनी है, आपने अपने जो सपने देखे हैं onpassive के साथ, आपकी जो सोच बदली है onpassive के साथ, बहुत सारी बातें दोस्तों करने के लिए। लेकिन सिर्फ मैं इतना ही कहूँगी, बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे हम लोग खड़े हैं, मतलब वो दहलीज वाली बात जो आती है हमेशा, जो जो कि के डी शुक्ला सर हमेशा कहते थे कि दहलीज़ पार करनी है, लेकिन दोस्तों अब वो दहलीज़ पार करने का वक्त आ चुका है, बहुत ही करीब है अपनी मंजिल के। तो बिल्कुल पेशेंस को बनाए रखिए, अपनी आंखों को बनाए रखिए अपने ग्रुप्स में क्या अपडेट आ रहा है लीडर्स की तरफ से, बिल्कुल स्टे ट्यून रहिए। Go with the flow, enjoy the process. मैं हमेशा कहूँगी, गुरस्मिंदर सर कहते हैं, बिकॉज मुझे अच्छा लगता है कि उनका कहना ये कि जो भी कंपनी में चल रहा है आप उसको फॉलो कीजिए, उसके साथ एंजॉय कीजिए। ये नहीं कि अभी ये क्यों हो रहा है वो क्यों हो रहा है, वो सारा कंपनी का मैटर है। हमें कहाँ पहुँचना है, हमें हमारी सक्सेस अचीव करनी है, हम अपने हमें बिल्कुल टॉप पर जाना है। और डेफिनेटली मिस्टर ऐश का कहना भी है, we are on the new top every time. तो ये बात भी ध्यान रखा करिए, डन डील ध्यान में रखा करिए, in it to win it जो सबसे बड़ा स्लोगन है, in it to win it. कोई कंपनी आपको ये गारंटी नहीं देती कि आप यहाँ आएंगे तो आप यहाँ से करोड़पति बन जाएंगे या आप यहाँ से अपने सपनों को पूरा करने लग जाएंगे या आपके सपने यहीं से पूरे होंगे, लेकिन यहाँ onpassive में ये गारंटी आपको मिलती है। तो अभी के लिए इतना ही, लगातार अपडेट्स के लिए चैनल पर बने रहें। Thank you so much, bye bye, take care.